हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। इस समय भारत और नेपाल के बीच में बहुत ही अधिक विवाद हो चुका है और ऐसे में दोनों देश की ओर से कठोर कदम उठाए जा रहे हैं जिससे दोनों देश की जनता को नुकसान हो रहा है। तो आज हम यही बात करेंगे कि अगर दोनों देशों के बीच में विवाद को समझना है, आपको अच्छी तरह से समझना है, या आप भारत के रहने वाले हो या नेपाल के या किसी भी देश के आप रहने वाले हो, अगर इन दोनों के बीच में जो विवाद बढ़ा हुआ है, क्यों बढ़ा, कैसे हुआ, इसको अच्छी तरह से समझना होगा तो हमें इन दोनों देशों के नेताओं को भी समझना होगा। जैसे भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री Modi जी के बारे में आपको जानना होगा, इनकी क्या सोच है, क्या नेपाल के प्रति है। उसी तरह से नेपाल के वर्तमान प्रधानमंत्री kp sharma oli जी का भारत के प्रति क्या सोच है। इन दोनों के बीच में कहाँ पे ऐसा विवाद हुआ जिसके कारण से आज जो रिलेशन, जैसे पड़ोसी के बीच में जो रिलेशन होता है वैसा किसी दूसरे देश के बीच में नहीं हो पाता, लेकिन आज वही सबसे बड़ी समस्या है इन दोनों देशों की सरकारों, इन दोनों देशों की जनता के लिए सबसे बड़ा विवाद बन चुका है। भारत और चीन के बीच जारी तनाव के बीच नेपाल फैक्टर भी सामने आया है कि नेपाल में वर्तमान प्रधानमंत्री kp sharma oli की सरकार चीन को ज़्यादा तवज्जो दे रही है। आठ मई की ही घटना है। आठ मई को भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अस्सी किलोमीटर लंबी लेपुलेख धारचूला सड़क का उद्घाटन किया तो नेपाल इस पर आपत्ति जताया। ये पहली बार नहीं था, इसके पहले भी कालापानी, लेपुलेख व लिम्पियाधुरा को भी नक्शे में दिखाने जाने पर विवाद कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया था। वर्तमान तनाव को देखते हुए दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों की बात सबसे ज़रूरी है, क्योंकि नीति और निर्णय दोनों ही इनके हाथ में होता है। हर देश जो इस तरह देखा जाए दोनों देशों में ही लोकतंत्र है। हम यहाँ पर तीन ऐसे पॉइंट के बारे में बात करेंगे जिससे आपको लगेगा कि Modi और Oli में कोई भी फर्क नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक एक पॉइंट को विस्तार से समझा जाएगा। एक एक पॉइंट में कई पॉइंट होंगे, लेकिन आप उसे एक ही पॉइंट समझेगा। जैसे पहला पॉइंट ये बताया गया है कि दोनों ही व्यक्ति राष्ट्रवाद या कहें कि कट्टर राष्ट्रवाद के मुद्दे पर ही सत्ता में आए हैं, भले ही इनके राजनीतिक बैकग्राउंड अलग हो। Modi ने नेपाल के खिलाफ कुछ आर्थिक समस्या खड़ी की है तो Oli ने इस मुद्दे को ही बनाकर चुनाव जीतने के लिए प्रयोग किया है, और अगर ऐसा नहीं होता तो Oli आज प्रधानमंत्री के पद पर नहीं होते। तो यह पहला पॉइंट था। दूसरे पॉइंट के बारे में बात किया जाए, दोनों ही नेता नए तरह या कहें कि इक्कीसवीं सदी के पूंजीवाद में विश्वास करते हैं। हालांकि Modi जहां हिंदुत्व की बात करते हैं, वहीं Oli कम्युनिस्ट विचारधारा को बढ़ावा देते हैं। यहाँ पे एक शब्द आया है पूंजीवाद। पूंजीवाद का मतलब होता है कि जो सरकार आती है प्रेजेंट टाइम में वो अधिकतर प्राइवेट को बढ़ावा देती है, जो प्राइवेट सेक्टर होते हैं उनको अधिक से अधिक प्रोत्साहित देती है, और गवर्नमेंट सेक्टर जो हाथ में होते हैं जैसे रेलवे होता है, भारत में रेलवे है, मेडिकल सेक्टर, ऐसे कम उसको डाउन करके उसको अधिक से अधिक प्राइवेट करने की कोशिश करती है। तीसरे पॉइंट के बारे में बताया गया है कि बहुत ही रोचक है। सच तो ये है कि दोनों ही नेता विस्तारवाद के खिलाफ हैं। Modi जहां चीन के विस्तारवाद का विरोध करते हैं तो वहीं Oli भारत पर विस्तारवाद को बढ़ावा देने का आरोप लगाते हैं। और अभी हाल ही में जो घटनाएं घटित हुई हैं, चाहे आप भारत China का देख सकते हैं जो विवाद हुआ, उसी तरह से भारत और नेपाल के बीच में जो घटनाएं हुई हैं, ये आपके सामने ताज़ा उदाहरण है कि कौन सा देश किसके ऊपर विस्तारवाद का आरोप लगा रहा था। तो ये तीन पॉइंट ऐसे थे जो हमने बताया कि दोनों देशों के बीच में, दोनों देशों की जो सरकार है, जैसे भारत में प्रधानमंत्री हैं Modi जी हैं, उसी तरह से नेपाल में प्रधानमंत्री kp sharma oli जी हैं, इनके बीच में कोई भी एक तरह से देखा जाए इन तीन पॉइंटों के माध्यम से कोई फर्क नहीं है। लेकिन अब यहाँ से हम सात पॉइंट और बात करेंगे जिसमें एकदम दोनों में बहुत ही बड़ा अंतर है। तो जैसे आपने तीन पॉइंट को आराम से बहुत अच्छे तरह से समझा है, उसी तरह से अब एक एक पॉइंट करके सात पॉइंट और समझिए। जैसे पहला पॉइंट ये बताया गया है कि भारत में कहा जाता है कि जब से Modi सरकार आई है 2014 से, तब से भारत का झुकाव अमेरिका की ओर अधिक हो गया है, तो वहीं नेपाल का भारत से कम होकर चीन की ओर अधिक झुकाव हो गया है। इसका एग्जाम्पल है जैसे 2015 की नाकाबंदी आप सभी जानते हैं, उसके साथ अप्रैल 2015 में आए भूकंप, 2018 Oli का प्रधानमंत्री बनना, ऐसी बातों से पूरी तरह से क्लियर होता है कि किस तरह से नेपाल देश चीन की ओर अधिक झुकाव रखता है। दूसरा पॉइंट इसमें बताया गया है कि बढ़ते तनाव के कारण Modi ने जहां चीन के उनसठ चीनी ऐप को प्रतिबंधित कर दिया है, तो वहीं Oli ने भारत के सभी न्यूज़ चैनल डीडी नेशनल को छुड़ा के आप उसे छोड़ सकते हैं, उसके बाद सभी न्यूज़ चैनलों को बैन कर दिया है। इसके साथ ही नेपाल की संसद में हिंदी भाषा में बोलने पर भी रोक लगा दी गई है। तो दोनों में देख सकते हैं कि एक दूसरे के ऊपर कार्रवाई कर रहा है तो दूसरा प्रधानमंत्री किसी दूसरे के ऊपर कार्रवाई कर रहे हैं। इसके साथ बढ़ते हैं तीसरे पॉइंट पे। देखिए बहुत ही अच्छे अच्छे पॉइंट बताए गए हैं और आपको किसी को अगर लगता है कि गड़बड़ लग रहा है आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, क्योंकि एक तरह की सभी लोगों की राय नहीं होगी। तीसरा पॉइंट ये है कि एक तरफ जहां Modi सरकार को मुस्लिम विरोधी माना जाता है, इसका सबूत है एनआरसी और सीएए, जिसको लेकर भारत में बहुत ही अधिक विरोध हुआ, तो वहीं नेपाल की Oli गवर्नमेंट को मधेसियों का विरोधी माना जाता है। इसका सबूत यह है कि 2015 में बने नए संविधान में इनके अधिकार पर ध्यान ही नहीं दिया गया। तो ये तीसरा पॉइंट था। चौथा पॉइंट में ये बताया गया है कि अपनी 2018 की नेपाल यात्रा के दौरान Modi ने कहा था कि भारत नेपाल का शेरपा बनेगा। शेरपा बहुत ही मान सम्मान नेपाल में माना जाता है, जो पहाड़ी क्षेत्रों में लोग रहते हैं, और भारत की मदद से ही नेपाल सफलता की ऊंचाइयों पर जाएगा। पर नेपाली सरकार व नेपाल की जनता भारत से तो मदद चाहती है, लेकिन नेपाल की आंतरिक मामले में हस्तक्षेप नहीं। लेकिन बिना हस्तक्षेप की ये जो शेरपा वाली बात की गई है वह सपना पूरा ही नहीं होगा।
पांचवा पॉइंट ये बताया गया है कि Modi सरकार भारत में जहां पूर्ण बहुमत की सरकार में है, 2014 वाले जो इलेक्शन था उसके बाद 2019 में जो दोबारा प्रधानमंत्री बने उसके बाद भी वो दोनों ही दोनों ही सरकार में या दोनों ही कार्यकाल में बहुमत की सरकार में है। तो वहीं नेपाल में Oli सरकार गठबंधन या यूँ कहें कि 2018 में ही तय हो चुका था कि पहले आधे कार्यकाल Oli पीएम रहेंगे और आगे के आधे कार्यकाल pushp kamal dahal prachanda पीएम होंगे। और इसी के कारण से आज राजनीतिक विवाद नेपाल में हुआ है, क्योंकि kp sharma oli जी का प्रधानमंत्री का जो कार्यकाल ढाई साल का था वो पूरा होने के करीब में है। छठा पॉइंट ये बताया गया है कि भारत के बेहतरीन रणनीतिक चिंतक और मौजूदा विदेश मंत्री, जो भारत के इस समय मौजूदा विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर प्रसाद जी हैं, इनके पिता स्वर्गीय के सुब्रमण्यम ने एक बार कहा था कि भारत को पड़ोसी देशों से परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि किसी भी बड़े देश को उसके पड़ोसी देश प्यार नहीं करते बल्कि डरते हैं और कभी-कभी तो सम्मान भी करते हैं। आगे इन्होंने कहा कि भारत को छोटे देश के लक्षण नहीं दिखाने चाहिए, क्योंकि एक हाथी खरगोश या हिरन की तरह व्यवहार करेगा तो उसे उस तरह स्वीकार नहीं किया जाएगा। लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं है कि हाथी हमेशा आक्रामक ही रहे और आक्रामक रहने पर कोई भी उसका मान सम्मान नहीं करेगा। और आज यही हुआ है। इसी कारण से हाल ही के वर्षों में भारत का नेपाल के प्रति यही हाथी और खरगोश या हिरन का दृष्टिकोण देखा गया है, जिसके कारण से आज भारत का संबंध देखा जाए चीन के साथ, नेपाल के साथ, भूटान, बांग्लादेश व पाकिस्तान, इससे तो बिगड़ा हुआ है और आने वाले समय में मालदीव व श्रीलंका से भी गड़बड़ होने वाला है, क्योंकि इन देशों पर चीन जल्द ही, क्योंकि उसको ऊपर भी पर भी दबाव बना रहा है, क्योंकि बहुत ही अधिक कर्ज चीन इन देशों को दे चुका है। चाहे आप नेपाल को ले लीजिए, भूटान को ले लीजिए, बांग्लादेश, पाकिस्तान को तो जानते ही हैं, उसी तरह से मालदीव और श्रीलंका भी है। तो ऐसे में भारत के लिए आने वाले समय में और बड़ी समस्याएं हो जाएंगी। सातवां पॉइंट के बारे में बात किया जाए तो भारत देश में राजनीतिक स्थिरता होना भी Modi सरकार के लिए मजबूती प्रदान करता है। जैसे 2004 से लेकर 2014 तक मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे और 2014 से अब तक narendra modi पीएम है देश के। लेकिन नेपाल में अगर मैं 2008 से बात करूं, क्योंकि उसके पहले वहां पे इस तरह से लोकतंत्र नहीं हुआ करता था, तो 2008 से बात करूं तो 9 प्रधानमंत्री बन चुके हैं अब तक, जिसमें से 2 बार kp sharma oli व 2 बार प्रचंड पीएम हो चुके हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं विवाद को बढ़ाना या रोकना इस बात पर भी निर्भर करता है कि देश की राजनीति का माहौल कैसा है, कितना कौन सा प्रधानमंत्री कितने समय तक रहता है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज होता है। लास्ट में हम बात करेंगे कि Modi व Oli के राजनीतिक जीवन के बारे में शॉर्ट इन्फॉर्मेशन कि Modi जी का शुरू में कार्यकाल कैसा रहा या किस तरह से उनका राजनीतिक जीवन रहा। उसी तरह से kp sharma oli में कुछ ऐसे पॉइंट मिलेंगे जो दोनों के बीच में समानताएं आएंगी।
Modi ji का जन्म 1950 में, तो kp sharma oli जी का जन्म उन्नीस सौ बावन में हुआ है। एजुकेशन के बारे में Modi जी का एमए बताया जाता है, लेकिन इस पर अभी भी विवाद है। आप सभी जानते हैं कि भारत में एजुकेशन के लेके जो नेताओं के एजुकेशन होते हैं उसका कितना क्लियर होता है। और वहीं Oli जी के बारे में बताया जाता है कि Oli जी हाई स्कूल पास हैं, उसके बाद इन्होंने एजुकेशन को छोड़ दिया था। Oli उन्नीस सौ छियासठ में पंचायती प्रणाली के विरोध के कारण राजनीति से जुड़े, तो Modi आरएसएस के प्रभाव में आकर वह इमरजेंसी भी कारण माना जाता है कि Modi जी का राजनीति में आने का। एक बात अलग है कि Modi कभी जेल नहीं गए, लेकिन इनके ऊपर 2002 जो गुजरात दंगा हुआ था उसमें इनका नाम आया था। तो वहीं kp sharma oli जो हैं वो 1973 से लेके उन्नीस सौ सत्तासी तक अर्थात 14 वर्ष तक जेल में रहे हैं। Oli जहां उन्नीस सौ इक्यानवे से नेपाली संसद के सदस्य बने हैं, बीच में एक बार हार भी गए थे तो ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे से लगातार ऐसा ये जीते आए हैं। इसके मध्य में Oli नेपाल के गृह मंत्री, विदेश मंत्री, उप प्रधानमंत्री के पद पर भी रह चुके हैं। 2015 में पहली बार नेपाल के प्रधानमंत्री बने, लेकिन 2016 में इस्तीफा देना पड़ा वही, और दोबारा kp sharma oli 2018 में प्रधानमंत्री बने और वही हाल अब 2020 में है, जैसा 2016 में इन्होंने पॉलिटिकल क्राइसिस के कारण से इस्तीफा दिया था। अब तो यही देखना है कि अब क्या Oli अपनी कुर्सी बचाने में सफल हो पाते हैं या पुरानी व्यवस्था की तरह कोई भी नेपाली प्रधानमंत्री अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाता, अगर देखा जाए पिछले रिकॉर्ड को। तो वहीं Modi 2001 में गुजरात के भुज में आए, भूकंप के बाद इन्हें राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त कर दिया गया, क्योंकि उस समय सीएम केशुभाई पटेल अस्वस्थ थे। वर्ष 2002 में वहां पे विधानसभा का इलेक्शन होता है, उसके बाद से ही 2014 तक लगातार गुजरात के मुख्यमंत्री रहे और 2014 में संसदीय चुनाव में जीतकर देश के प्रधानमंत्री पिछले छः वर्षों से बने हुए हैं। जैसे 2014 से 2019, 2019 से लेकर 2024 तक तो ये फिक्स हो गया है कि अब देश के प्रधानमंत्री Modi ही होंगे। इनके यात्रा के बारे में तुलना किया जाए कि ये कितनी बार, जैसे Modi जी कितनी बार नेपाल में यात्रा कर चुके हैं, वहीं kp sharma oli कितनी बार भारत में यात्रा। तो मिली जानकारी के अनुसार अभी तक Modi नेपाल देश की चार बार यात्रा कर चुके हैं, तो वहीं kp sharma oli दो बार भारत की यात्रा कर चुके हैं। तो ये थी हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आपको अगर पसंद आए तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करें। जिसको भी इसमें से कोई भी पॉइंट बुरा लगा हो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकता है कि इसमें ये गड़बड़ था, आपने गलत बताया, वो उसको मैं सुधार कर लूँगा। लेकिन ये थी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। इसी तरह से बने रहिए, जल्दी कोई ना कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आऊँगा आप सभी के लिए। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।